बॉलीवुड एक्टर bobby deol इन दिनों वेब सीरीज आश्रम के दूसरे सीजन को लेकर काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में छाए हुए हैं। लेकिन अब इस सीज़न से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल उनकी इस सीरीज़ को लेकर सोशल मीडिया से काफ़ी चर्चाओं का बाजार गर्म दिख रहा है। साथ ही फैंस इस वेब सीरीज़ से खूब नाराज़ भी हैं, जिसकी वजह से इस सीरीज़ को बैन करने की मांग की जा रही है। आपको बता दें कि हाल ही में इसका ट्रेलर रिलीज़ किया गया है और इस वेब सीरीज़ के ट्रेलर की वजह से सोशल मीडिया पर काफ़ी धूम मची हुई है। फैंस इसे काफ़ी पसंद भी कर रहे हैं, वहीं कई इससे नाराज़ भी नजर आए। ये webseries ashram 2 विवादों में घिरती नजर आ रही है। वेब सीरीज आश्रम को लेकर करणी सेना ने आपत्ति जाहिर की है और Prakash Jha के नाम लीगल नोटिस भेजा है। साथ ही इसे बैन करने की मांग की है। उन्होंने इस पर हिंदू धर्म की भावनाओं को आहत करने का आरोप लगाया है। आपको बता दें, 11 नवंबर को रिलीज होने वाली है और इससे पहले ही ये विवादों का शिकार हो गई है। कई लोग इसे ट्रोल कर रहे हैं तो कई इस पर आरोप लगाने में लगे हुए हैं। सोशल मीडिया पर भी Prakash Jha को अरेस्ट करने की मांग उठ चुकी है। वहीं करणी सेना इसको रोक लगाने को लेकर प्रदर्शन की तैयारी में जुट गई है। दरअसल आश्रम 2 पर रोक लगाने की मांग महाराष्ट्र की करणी सेना के द्वारा की गई है। वेब सीरीज के ट्रेलर ने बड़े पैमाने पर हिंदू भावना को ठेस पहुंचाई है। ट्रेलर में जो किरदार है वो किसी व्यक्ति विशेष नहीं बल्कि हिंदू संस्कृति, परंपरा और रिवाजों को गलत ढंग से पेश किया जा रहा है। अब देखना होगा कि लोगों की नाराज़गी देखकर इस सीरीज़ के मेकर्स इस पर क्या सफाई जारी करेंगे। गौरतलब है कि bobby deol की इस वेब सीरीज़ आश्रम में काशीपुर वाले बाबा निराला का किरदार निभाया है। वहीं दूसरे सीज़न और पहले सीज़न से भी ज़्यादा धमाकेदार होने वाला है। ये सीरीज़ 11 नवंबर 2020 को मल्टीप्लेक्स पर मुफ्त स्ट्रीमिंग होने वाली है। लेकिन इस वेब सीरीज़ में कई ऐसे बाबा और धर्मगुरु हैं जो लोगों की भावनाओं का गलत इस्तेमाल करते हैं। सीधे तौर पर ये कहें तो आश्रम में आस्था, राजनीति और अपराध तीनों का गठजोड़ देखने को मिलेगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.